एक दिन पंडित को प्यास लगी, संयोग वस घर में पानी नहीं था, इसलिए उसकी पत्नी पडोस से पानी ले आई, पानी पीकर पंडित ने पूछा कहां से लाई हो बहुत ही ठंडा पानी है, पत्नी कहती है पडोस के कुमार के घर से, पंडित ने यह सुनकर लोटा फेक द अब ऐसी भूल नहीं होगी, साम को पंडित जब खाना खाने बैठा तो घर में खाने के लिए कुछ नहीं था, पंडित कहता है रोटी नहीं बनाई, भाजी नहीं बनाई, पत्नी कहती है बनाई तो थी, लेकिन अनाज पैदा करने वाला कुड़ भी सुद्र था, और जिस क पंडित बोला कि पानी तो ले आओ, पत्नी कहती है पानी तो नहीं है जी, पंडित गड़े कहां गए हैं, पत्नी वो तो मैंने फेक दिये, क्योंकि कुमार के हाथ से बने थे, पंडित बोला दूधी ले आओ, वही पीलूंगा, पत्नी दूध भी सेक दिया जी, क्योंकि ग जो पानी में तो लगती है पर तुद में नहीं लगती। पंडित के मन में आया की दिवार से सर फोल ले। गुर्रा कर बोला तुने मुझे चौपट कर दिया है जा। आंगन में खाट डाल दे मुझे नीद आ रही है। पत्नी कहती है खाट। खाट तो उसे मैंने तोड़कर आये पत्नी फेक दिया उसे माली सुद्र जाती ने बनाया था पंडित चीखा सम्में आग लगा दो घर में कुछ बचा भी है या नहीं पत्नी कहती है हाँ यह घर बचा है इसे अभी तोड़ना बाकी है क्योंकि इसे भी तो पिछडी जाती के मजदूरों ने बनाया है पंड के देश में जाती बात खताम हो जाए धन्यवाद